तो यह जो दो अब्जेक्स होने चाहिए दो अब्जेक्स पास-पास अगर रखे हुए है तो इतना होना चाहिए 6 mm का होना चाहिए जैसे 6 mm अगर रखा हुआ है तो जैसे बोर्ड पर मालों दो लेटर्स लिके हुए है तो उन दो लेटर्स के बीच का गैप 6 mm का होना चाहिए तब जो इस टेलिस्कोप से देखेंगे तो वो टेलिस्कोप क्लियरली रिजॉल्ड इमेज बनाएगा यह संजे तो यह हो गई तो यह हो गई वागिस्ट, बलाइब बावर आप दिस टेलिस्कोप लमाइए जिए पावर मेटर में करना जो भी इस्टेंस है रिजॉल्ड विंग पावर इस उकोल टु वन बाई एल वन बाई यह और यह जाएगा इन वन बाई-वाई-वाइट पा तो यह हो जाएगा resolving power मतलब जिसकी distance जितनी कम होगी उसका power उतना ज्यादा होगा क्लियरली कम से कम distance को भी वो जो है resolve कर लेगा साफ साफ image बना देगा बिल्कुल है ना यह सर तो वह device का resolving power होता है images को clearly resolve करने के लिए तो वह आई तिंग अभी यह दिमाग में सेट हो गया होगा नहीं जिसलेशन समझ में आए वहाँ सर ऐसा भी तो होता होगा तो दो स्टार के जगा में एक स्टार दिख रहा होगा और साइंटिस्ट को पता भी नहीं चलेगा हाँ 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 तो उसका resolving power पता होता है ना उसका resolving power पता होता है वो टेलिसकोप हाँ है तो फिर वो तो singular होगा पास पास में तो रहेंगे नहीं इतना स्टार बड़े बड़े अब्जेक्ट हां सर इतना मैसीफ अब्जेक्ट मतलब पास में थोड़ी रह सकते हैं आप तो यह बढ़े गाना यह तो एक किलोमीटर पे तुम पहुंचके तो आपजेक्ट पही प सब्सक्राइब करेंगे तो ही होगा अजीव है लाइट इस दूर है तो सोच लोग कितना वो डी लार्ज होगा तो सेपरेशन भी लार्ज होगा तो उसके कोडिंग हो जाएगी तो यह तो है यह क्राइटीरिया आएगा बहुत हो लो अब कम खाओ यसी मैं आओ आओ कर रहे अब है हमारा एक डिवाइस का एक रहेगा अब हमारा फ्रेजनल डिस्टेंस और फ्रेजनल डिस्टेंस फ्रेजनल डिस्टेंस और व्यालेटी ओफ्रे आप्टिक्स व्यालेटी आफ्रेज्टेंस और इसमें फ़र्मला लिखा जाएका तो समझ में नहीं आएगा कुछ प्रेज़ नहीं आएगी क्वेसेंन लेंगे तो थोड़ा सा क्ली टेसे माज आपस्थännशों तो वेलडिटीटिटीव आप्रिक्स मतलब क्या है कि जैसे ऐसे देखो कि दीए मानौ हमारी यह कोई भी ओपनिंग है सर्कॉलरर ओपनिंग है और यह से लाइट है लाइट आ रही है और यह क्या है यह सामने स्क्रीन अगर रे ओप्टीक्स वैलिड होता हुआ रे ओप्टेक्स वैलिड होता तो यह ऐसे जाना चाहिए था इट तो लेगा और पात्रे स्टेट लाइन पाथ से बंड हो रही है तो यह थीटा पर बेंडिंग हो गई यह स्माल डी थीटा पर यह हो गई बेंडिंग कि अब जितना डिस्टेंस हम और दूर करेंगे तो बेंडिंग उतना प्रॉमिनेंट होगा जितना अगर हम दिस्टेंस और बदाते जाएंगे तो बैंदिंग उतना और प्रामिनेन्ट एगा उतना डाएंगे उतना ज्यादा वो rays और प्लर नहीं होगा मतलब यह इस्प्रेडिंग कम होगी डिस्टेंस अगर यह जो ड है अगर यह ड करीज करते हैं तो तो स्प्रेडिंग कम होगी तो रे आप्टिक्स वालीड होता जाएगा और डिस्टेंस ज्यादा है तो रे आप्टिक्स इन वालीड होगा तो हमारी एक एक माक्सिमुम डिस्टेंस होगी अप्टु विच रे आप्टिक्स कैन बी एजूम टूबी वैलीड एक मैक्सिमम डिस्टेंस होगी मतलब उससे या उससे कम होगी तो रे आप्टिक्स बिल्कुल सही है उससे या उससे कम होगी तो रे आप्टिक्स बिल्कुल सही है उसी डिस्टेंस को हम बोलते हैं फ्रेजनल डिस्टेंस वसी को बोलता है Fresnel distance it is the maximum distance definition लिख दूंगा Fresnel distance is the maximum distance from the slit up to which ray optics is assumed to be valid or up to which bending of light is negligible bending of light is negligible हम उसको neglect कर सकते हैं that distance is called Fresnel distance to regional distance को लिख लेते फिर करते हैं कि the distance at which diffraction is spread of a beam distance at which the distance distance at which distance at which distance at which diffraction is spread diffraction is spread of a beam of a beam is equal to equal to the size size of aperture is called Fresnel distance Fresnel distance or it is the maximum distance it is maximum distance up to which the ray optics is valid the optics is valid diffraction negligible distance at which diffraction spread of beam is equal to the size of aperture diffract होके वो कितना जाए किसी भी एक साइड में किसी भी एक साइड में तो हम यह जो है कि अपने स्ट्रेट लाइन पाद से जो डाइफ्रेक्ट होके जाए कि अगर हम फ्रेजनल डिस्टेंस उस डिस्टेंस को डिफाइन करते हैं कि जहां पे जो डाइफ्रेक्शन ए किसी भी एक साइड वह डाइफ्रेक्शन या वह वेंडिंग के साइस के بराबर हो ईच्वारे दिमाग में आगा कि नहीं से होना वैसे नहीं है जो बेंड़िंग किसी एक साइट जो इस प्रेडिंस है वो स्प्रेडिंस इस विडियर knife के बराबर होना चाहिए मतलब कि जो स्लीट की विट ते stewards d है तो d sin theta d sin theta होगी वहां पर is equal to lambda lambda मतलब spreading कहां तक spreading मतलब यही तो Central Maxima form हो रहा है है यही तो Central Maxima तो यह कहां तक जाएगा इसकेस प्रेडिंग यह लाइट से यह क्योज़ाएगा को ठीटा इसे कुल टू लेंबडा और साइग तू लेंबडा बाइडी और थीटा इस इकुल टू लेंडा बाइडी और फिलेटा जब हमें पता चल गया तो हमारी जो फ्रेजनल डिस्टेंस से जुसको organized से दिनोड करते हैं ऑगर जडेन्स पर प्लेक्ट है अगर这ट इससरे स्प्रेडिंग कितनी होगे कि की परढ़ाबर होगी तो अगर यह यह लाबड़ा वाई स्टेट क मेया टाल यह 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 लाबड़ा भाई टल ह être लैबड़ा- whome ज़ेट इस इकोल टू डी स्कॉायर बाई लेमडा तो डी स्कॉायर बाई लेमडा का डिस्टेंस मतलब है कि वहां तक क्या है कि इस प्रेडिंग को हम नेगलेजबल मान सकते हैं नेगलेजबल किसको मानेंगे बई क्राइटेरिया क्राइटेरिया जो सेट किया गया कि किसी भी साइड और साइड किसी एक साइड तुमारे दिमाग में आगा कि दोनों साइड जोडना चाहिए न तो अब यह क्राइटेरिया एर फ्रिजनल का कि किसी एक साइड जो है जो डाइफ्रेक्शन से जो इस प्रेडिं कि यह नहीं ऐसा क्यों होगा कि ऐसे तो अगर हम देखेंगे हम सोचेंगे क्या कि जब एक तरफ क्यों हो पुछ आइसा ऐसा रहेगा तभी तो रे स्प्रेडिंग जो है वो डी के बराबर स्मॉल डी सर आप किसको लिया जैसे मालो लेंस एक ले लिया एक लेंस ले लिया मैं काल्कुलेट कर लेता हूं एक लेंस लिया लेंस का अपर्चर डाइमीटर है 10 सेंटीमीटर ले लेता हूं 10 सेंटीमीटर अपर्चर डाइमीटर होता है रेडियो साब कर वेचर वेचर भी हम ऐसे लेते थे तो यह जो है मालिया की यह 10 सेंटीमीटर का है 10 centimeters aperture diameter opening जैसे आई है तो आई की जो circular opening है तो ये जो है वो 10 centimeter है तो इसके लिए Fresnel distance क्या होगी इसके लिए Fresnel distance Z अगर मालों visible range की बात करते है visible range के लिए lambda is equal to 5000 angstrom है 5000 angstrom है और इस circular opening जो aperture diameter है aperture diameter है लिकलेता हूं अपरचर डाइमेटर परचर डाइमेटर इस इकोल तो दी इस इकोल टू 10 सेंटिमेटर तो फाइंड फ्रेजिनल डिस्टेंस तो फ्रेजिनल डिस्टेंस अगर हम लेंगे तो कितनी आजाए कि दी स्क्वाइर मतलब 10 इंटू 10 इंटू 10 पाइर माइनस 4 डिवाइड बाइड वेबलेंथ वेबलेंथ होजाए कि 5000 इंटू 10 पाइर माइनस 10 तो यह हुआ 10 पाइर माइनस 6 तो 1 बाइ 50 इंटू 10 पाइर 6 है तो कितना हो जाएगा बी 20 किलो मिट्र आएगा कि एटू 100 कितना है का 2020 टूंटी कि टूंटी किलो मिट्र आहेगा ना